हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr arpana. आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips और अभी टाइम है मॉर्निंग का, हेल्दी लिविंग का टाइम है और इस टाइम पे मैं आप लोगों के साथ इन्वेस्टिगेशंस के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ। और आज हम लोग बात करेंगे colour Doppler ultrasound के बारे में। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूं, आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप लोग भी मुझे ज्वाइन कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक colour Doppler ultrasound. तो colour Doppler ultrasound क्या है और क्यों हम इसको करवाते हैं? तो अगर किसी ऑर्गन के ब्लड वेसल्स के बारे में, ब्लड फ्लो के बारे में, blood supply के बारे में हमें जानना है डिटेल्स में, तो हम colour Doppler ultrasound एडवाइस करते हैं। तो नॉर्मल अल्ट्रासाउंड में जैसे ऑर्गन को देखा जाता है, ठीक उसी प्रकार से कलर डॉपलर में blood supply को देखा जाता है। तो इसके यूजेस किस किस में है मेनली? तो अगर किसी प्रकार का ब्लॉकेज हो रहा है ब्लड वेसल्स में, जैसे कि लेग्स में अगर कोई ब्लॉकेज हो रहा है, वैरिकोज when है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस की परेशानी है, तो ऐसे कंडीशन में colour Doppler ultrasound एडवाइस किया जा सकता है। प्रेगनेंसी में भी colour Doppler ultrasound एडवाइस करते हैं, जब हमें प्लेसेंटा में blood supply को देखना होता है, फीटस में blood supply को देखना होता है, हार्ट को देखना होता है, फीटस के डेवलपमेंट के बारे में जानना होता है, तो भी colour Doppler ultrasound एडवाइस किया जाता है। इसके अलावा अगर ब्रेन में किसी प्रकार की कोई परेशानी हो रही है तो कैरोटिड आर्टरी को देखने के लिए भी colour Doppler ultrasound एडवाइस किया जाता है। अगर कोई ट्रांसप्लांटेशन हुआ है, जैसे कि किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है या लिवर ट्रांसप्लांट हुआ है, तो जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है उसमें किस प्रकार से blood supply है, ब्लड ठीक से ऑर्गन्स में पहुंच रहा है या नहीं, तो उसके लिए भी colour Doppler ultrasound एडवाइस कर सकते हैं। तो इस टेस्ट के को करने के लिए किस प्रकार का प्रिकॉशंस कुछ ज़रूरत होती है या नहीं? तो नॉर्मली अगर आप निकोटिन वगैरह लेते हैं या स्मोक करते हैं, टोबैको आप कंज्यूम करते हैं, सिगरेट स्मोक करते हैं, तो ये सब आपको अवॉइड करना होता है करीब 1.5-2 घंटे पहले, क्योंकि स्मोकिंग वगैरह के वजह से भी जो ब्लड वेसल्स हैं वो कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं और उससे जो रिजल्ट्स हैं उसमें फ़र्क पड़ सकता है, इसीलिए ये अवॉइड किया जाता है। और इस टेस्ट को करने में नॉर्मली करीब 30 मिनट्स टू 1 our तक लग सकता है। इस टेस्ट को कैसे करते हैं? तो जैसा अल्ट्रासाउंड में मैंने आप लोगों को बताया कि जेल का इस्तेमाल करते हैं, जो भी एरिया में आपको अल्ट्रासाउंड करना है उस एरिया को एक्सपोज करते हैं और वहाँ पे जेल लगाते हैं, फिर प्रोब की सहायता से इस टेस्ट को किया जाता है। तो ये कम्प्लीटली नॉन इन्वेसिव टेस्ट है, तो इसमें किसी प्रकार का पेन वगैरह होने के चांसेस नहीं होते हैं।
पर जो जेल लगाते हैं उसकी वजह से थोड़ा सा ठंडा सा एक सेंसेशन, कूलिंग सेंसेशन का महसूस हो सकता है और प्रोब की सहायता से फिर इस टेस्ट को किया जाता है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन colour Doppler ultrasound के बारे में। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो इस बारे में, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे से ज़रूर पूछ सकते हैं। आप मेरे साथ सोशल नेटवर्क में कनेक्ट हो सकते हैं, जिसकी सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक भी नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए and a very happy day ahead. Thank you so much.